हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है सतत विकास लक्ष्य, Sustainable development goals यानी S D G. S D G को अपनाने का जो फैसला लिया था वो संयुक्त राष्ट्र महासभा सम्मेलन हुआ था, वहाँ पे इसको अपनाया गया था। और ये जो महासभा हुई थी ये हुई थी न्यूयॉर्क में। पच्चीस से सत्ताईस सितंबर को ये बैठक चली थी, दो हज़ार पंद्रह में आयोजित हुई थी ये बैठक। और इस बैठक में पंद्रह साल के लिए सत्रह लक्ष्य निर्धारित किए गए। वो सत्रह लक्ष्य ही हमें याद रखने हैं कि किस नंबर पे कौन सा लक्ष्य आता है, ये हमें याद होना चाहिए। कभी-कभी सीनियर लगाने के लिए भी आ जाती है। तो पहले नंबर पे जो था वो था शून्य गरीबी। पहले नंबर पे शून्य गरीबी यानी नो पॉवर्टी। इसका मतलब ये हुआ कि गरीबी के सभी रूपों को पूरे विश्व से समाप्त करना है। दूसरा जो रूप है इसमें शून्य भूखमरी यानी जीरो हंगर। इसका मतलब ये है भूख की समाप्ति, खाद्य सुरक्षा और बेहतर पोषण, टिकाऊ कृषि को बढ़ावा देना इसका लक्ष्य निर्धारित किया गया। तीसरे नंबर पर था उत्तम स्वास्थ्य एवं खुशहाली यानी good health and wellbeing. इसका मतलब स्वस्थ जीवन निश्चित करना था। उसके बाद नंबर चार पे रखा गया गुणवत्तापूर्ण शिक्षा यानी क्वालिटी education. इसका मतलब ये हुआ कि वर्ष दो हज़ार तीस तक सभी लड़कों और लड़कियों को निःशुल्क, समान और गुणवत्तापूर्ण प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा देना। नंबर फाइव पे जेंडर इक्वलिटी यानी लैंगिक समानता। ये बात करता है कि दो हज़ार तीस तक महिलाओं के खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव व हिंसा को समाप्त करना है। नंबर छः स्वच्छ जल एवं स्वच्छता यानी क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। दो हज़ार तीस तक सुरक्षित वहनीय पेयजल सभी तक पहुंचाना। नंबर सात नंबर सात पे सस्ती एवं प्रदूषण मुक्त ऊर्जा यानी अफोर्डेबल क्लीन एनर्जी। ये सुनिश्चित करना कि सभी तक सस्ती और प्रदूषण मुक्त ऊर्जा पहुंच हो पहुंच हो। उसके बाद नंबर आठ उत्कृष्ट कार्य एवं आर्थिक समृद्धि यानी decent work and economic growth यानी सभी के लिए समावेशी एवं सतत आर्थिक विकास तथा पूर्ण उत्पादक रोजगार मर्यादित कार्य संवर्धन होना चाहिए। नंबर नौ पर रखा गया उद्योग नवाचार एवं बुनियादी सुविधाएं। नंबर नाइन पे industry innovation and infrastructure. Number दस पे आर्थिक असमानता यानी रिड्यूस इनइक्वालिटीज़ यानी देश के भीतर विभिन्न तथा विभिन्न देशों के बीच में जो असमानता है उसको कम करना। नंबर ग्यारह पर सुरक्षित लचीले टिकाऊ शहर एवं मानव बस्तियां निर्मित करना। नंबर बारह पर स्थायी खपत और उत्पादन पैटर्न को सुनिश्चित करना, यानी रेस्पॉन्सिबल कंजप्शन होना चाहिए, रेस्पॉन्सिबल कंजप्शन होना चाहिए नंबर बारह पर। नंबर तेरह क्लाइमेट एक्शन, जो कि इस बार भी पूछा गया था U P P C S exam में। जलवायु परिवर्तन कितने नंबर पे है? तेरह नंबर पे। नंबर चौदह पानी में जीवन यानी लाइफ बिलो वाटर। और नंबर पंद्रह पर भूमि पर जीवन यानी लाइफ ऑन लैंड। नंबर सोलह शांति और न्याय के लिए संसाधन यानी जस्टिस एंड स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन। और नंबर सत्रह पर लक्ष्य प्राप्ति के लिए सामूहिक साझेदारी, पार्टनरशिप फॉर the goals. इस तरीके से ये सत्रह गोल्स हैं जिसको आपको याद रखना है। इस बार भी यूपीपीसीएस में ये जो चार गोल हैं मिलान करने के लिए आए थे, ये चार गोल मिलान करने के लिए आए थे और कभी पांचवा गोल, कभी छठा गोल, कभी ना कभी आते रहते हैं, तो इसको तैयार कर लें जिससे कि आने वाले एग्जाम में हमारा प्रश्न ना छूटे। तो चलो इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि पूरा फोकस हमारे U P P C S दो हज़ार चौबीस पर रहने वाला है। धन्यवाद।